हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत है। तो अभी हम बात करने वाले हैं Grasim शेयर के बारे में। तो देखिए, कल एक बहुत ही बड़ी खबर आई थी इसके अंदर और एक बिग ब्रेकिंग न्यूज़ आई थी और उस न्यूज़ का जो था वो ये कि लगभग लगभग आठ हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़ रुपए के आसपास इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने Grasim को नोटिस भेजा है टैक्स का। और जो टैक्स है देखिए बहुत बड़ी मात्रा में है ये आठ हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़। तो इसकी जो न्यूज़ है पूरा का पूरा हम इसका analysis करेंगे इस न्यूज़ के, इस video के अंदर। और साथ ही हम ये देखेंगे कि इस जो ये न्यूज़ आई है अभी, जो ये टैक्स वाली जो न्यूज़ आई है, इसका कितना जो है शर फ़र्क पड़ता है शेयर के ऊपर, और कल कितना फ़र्क पड़ा था और आज कितना फ़र्क पड़ा है, शेयर कितना टूटा है। तो ये सारा कुछ हम इस video के अंदर कवर करने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही आप अपने दोस्तों के साथ भी इस video को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अगर हम इसके कल के trading सेशन की बात करते हैं, जैसे आपको स्क्रीन पे दिख पा रहा है, अगर हम कल के trading सेशन की बात करते हैं तो जो शेयर का हाई था वो लगभग लगभग सोलह सौ चौवन था, जबकि लो जो बना था वो सोलह सौ इक्कीस रुपये का बना था। यानी कि देखिए फिर सोलह सौ अड़तीस पे आकर शेयर बंद भी हुआ और मतलब एक तरीके से रेंज बाउंड रहा, ना नीचे गया ना ऊपर गया। अगर हम कल के वॉल्यूम्स की बात कर लेते हैं तो जो वॉल्यूम था लगभग लगभग एक करोड़ चौदह लाख नौ हज़ार छः सौ सैंतीस के आसपास इसमें वॉल्यूम क्रिएट हुआ और जो हाई था सोलह सौ चौवन, लो सोलह सौ इक्कीस था। अगर हम इसके आज के trading सेशन की बात करते हैं तो देखिए जैसे आपको इस स्क्रीन पे दिख पा रहा है, आज भी इस शेयर के अंदर कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ा इस न्यूज़ के कारण। जो इसका हाई था आज सोलह सौ तिरपन रुपये का बना दोबारा से, और जो लो था सोलह सौ तेईस रुपये के आसपास बना। वहीं शेयर भी आज की अगर हम बात करते हैं तो सोलह रुपये के आसपास था, तो अभी जैसे लास्ट टाइम में ही थोड़ा सा नीचे की तरफ गया, वरना तो इसका जो चार्ट था और जो शेयर प्राइस था वो भी सोलह सौ तीस बत्तीस के आसपास ही मूव कर रहा था। ठीक है जी, अगर हम इसके देखिए वन ईयर के रिटर्न की बात करते हैं तो वन ईयर में शेयर ने एक सौ अट्ठारह परसेंट के बहुत ही शानदार रिटर्न भी दिए हैं और शेयर भी लगभग लगभग आठ सौ अट्ठासी पॉइंट मूव किया है, जो कि बहुत ही बड़ी मूवमेंट होती है किसी भी शेयर के लिए। वहीं अगर हम इसके देखिए कुछ क्वार्टरली फाइनेंशियल रिजल्ट्स की बात करते हैं तो जो जून 2021 वाले क्वार्टर का जो रिजल्ट है, जैसे रिवेन्यू था कंपनी का छियालीस परसेंट से ग्रो किया, नेट इनकम 604 परसेंट से ग्रो की और डाइल्यूटेड ईपीएस 604 परसेंट से ग्रो किए। अगर नेट प्रॉफिट मार्जिन्स की बात करते हैं तो वो भी तीन सौ इक्यासी परसेंट से ग्रो किए। अगर ऑपरेटिंग इनकम की बात करते हैं तो यहाँ पे ऑपरेटिंग इनकम भी कंपनी की बढ़ी है सत्तासी परसेंट से। कॉस्ट ऑफ रिवेन्यू 69 परसेंट से ग्रो किए। तो देखिए कंपनी के फाइनेंशियल्स भी बहुत अच्छे हैं। अब हम बात करते हैं जो न्यूज़ आई है वो कैसे आई है। देखिए जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, Grasim industries slapped with आठ हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़ इनकम टैक्स डिमांड। तो टैक्स की डिमांड आई है टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से, वो किस तरह का है तो एक बार डीपली थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं इस खबर को। तो देखिए, जैसे आपको इस स्क्रीन पे दिख पा रहा है कि इनकम टैक्स ने इनको आठ हज़ार तीन सौ चौंतीस करोड़ का जो है नोटिस भेजा है Grasim इंडस्ट्रीज़ को। और जो ये ट्रां जो टैक्स है, ये ट्रांजैक्शन हुई है, जो इन्होंने अपना बिजनेस अलग किया है, डीमर्जर किया है फाइनेंशियल बिजनेस को और ग्रासिम वाले बिजनेस को, तो उसके अगेंस्ट इन्होंने जो है टैक्स का जो ये नोटिस है वो भेजा है। जबकि कंपनी ने कहा है कि ये अप्रोप्रिएट एक्शन लेंगे इसके अगेंस्ट में, और उन्होंने साथ में यही कहा कि जो ये जो ये टैक्स जो वसूली कर रहे हैं वो जो टैक्स लॉ है उनके अगेंस्ट है ये सब चीज़ें। तो कंपनी की जो स्टेटमेंट आई है वो ये स्टेटमेंट आई है जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है। कंपनी ने क्लियर क्लैरिफाई किया है एक तरीके से अपने आप को कि जो ये टैक्स वसूल रहे हैं वो गलत टैक्स वसूल रहे हैं। आगे जो कि आगे की जो खबर है वो ये कि कि इसके बारे में ग्रासिम ने पहले भी कम्युनिकेट किया था 2019 में, मार्च 2019 में, और उस टाइम पर भी जो इनकम टैक्स की डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से डिमांड आई थी टैक्स के लिए, और उस टाइम पे कंपनी ने मतलब डिविडेंड पे किया था अपने शेयर होल्डर्स को। तो उस टाइम पे जो डिप्टी कमिश्नर थे इनकम टैक्स के, उन्होंने डिमांड की थी उस टाइम पर भी टैक्स वसूलने की इसी तरह से, लेकिन उस टाइम पे ये फिर हाई कोर्ट चले गए थे, Bombay high court. Bombay high court ने इस ऑर्डर के ऊपर स्टे लगा दिया था जो कि पेंडिंग था, अभी तक भी पेंडिंग है एनसीएलटी के अंदर। तो देखिए, हम इस मामले को ऐसे नहीं कह सकते कि ये नया मामला है, ये बहुत ही पुराना मामला है। मार्च 2019 का मामला भी आया था सामने इसी तरह से, जो टैक्स का इनके पास नोटिस बार बार वो भेजने लग रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए, ग्रासिम जो ग्रुप है बहुत बड़ा ग्रुप है, आदित्य बिरला कंपनी का बहुत बड़ा ये एक कंपनी है, अपने आप में एक बहुत बड़ा, बहुत बड़े इंडस्ट्रियल हम इन्हें कह सकते हैं। लेकिन इस तरह के कोई टैक्स नोटिस आता है और उस टैक्स नोटिस के ऊपर कंपनी की ठीक ठाक एक क्लैरिफिकेशन आना और एकदम से क्लैरिफाई करना कि ये सब कुछ कुछ भी नहीं है, हम इसको चैलेंज करेंगे, तो ये एक दर्शाता है कि कंपनी स्ट्रॉन्ग है। और कंपनी का मतलब अगर मान के चलो कंपनी ने कुछ डिफ़ॉल्ट किया होता तो जो स्टेटमेंट आती है वो इतनी स्ट्रॉन्गर नहीं आती है। तो कंपनी का जो शेयर प्राइस है उसमें भी देखिए ज़्यादा कोई मूवमेंट नहीं हुआ, दस बीस पचास रुपए की जो मूवमेंट है वो तो आम सी बात है, क्योंकि आज जैसे निफ्टी की अगर हम बात करते हैं तो निफ्टी भी आज के टाइम में वोलेटाइल था। तो इस तरह से जो प्रॉफिट बुकिंग आती है वो थोड़ी बहुत आती है, क्योंकि बहुत से शेयर होल्डर ऐसे होते हैं कि जो सोचते हैं कि यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके निकल निकला जाए, फिर बाद में बाद में देखा जाएगा। लेकिन ये देखिए कंपनी के लिए बिल्कुल भी आ, कुछ खास बुरी खबर नहीं है। कंपनी बहुत बड़ा ग्रुप है और इस तरह का मान के चलो कोई टैक्स प्रूवन भी होता है तो ये भर देंगे और कंपनी फिर से वही उसी जो रेंज है, जो रफ्तार है, उसी रफ्तार से चलती रहेगी। और मेरी जो राय रहेगी वो ये कि देखिए जैसे मैंने कल का ट्रेडिंग सेशन भी देखा और आज का ट्रेडिंग सेशन भी देखा है, तो दोनों ट्रेडिंग सेशन को डिसाइड करके यही समझ में आता है कि इस शेयर को फिर दोबारा से डिप में बाय किया जा सकता है। और इस तरह की जो न्यूज़ है उसको नज़रअंदाज करें आप आप सब लोग अभी, और आगे की जो प्लानिंग है आपके शेयर बाय करने और शेयर सेल करने की वो अपनी कंटिन्यू रख सकते हैं आप, क्योंकि जो कंपनी है बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है, आदित्य बिरला ग्रुप की बहुत बड़ी कंपनी है और बहुत जानी मानी कंपनी भी है इंडिया के अंदर। तो जो राय रहेगी आप होल्ड कर सकते हैं, लॉस में पोजीशन ना काटें, और नई पोजीशन क्रिएट करना चाहते हैं तो डिप में नई पोजीशंस भी क्रिएट कर सकते हैं 1600 के आसपास। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, Telegram का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।